हेलो गाइस, आज हम लोग डिस्कस करेंगे CHEMICAL SECTOR के दिग्गज स्टॉक्स की और इसके रिगार्डिंग काफ़ी सारे लोगों ने हमें क्वेश्चन और क्वेरीज भी भेजी है मेल पे और कमेंट सेक्शन पे अदर वीडियोस के। देखिए, मैंने एक वीक पहले आपको एक वीडियो प्रोवाइड की थी CHEMICAL SECTOR का एक फोर्टी सिक्स रुपीज़ का एक स्टॉक के बारे में। उस स्टॉक पे देखिए, एक मिनट, जी हाँ, स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे फोर्टी सिक्स रुपीज़ का एक स्टॉक। एक वीक पहले मैंने इस पे वीडियो कवर किया था। इस स्टॉक के बारे में आपने आप पता नहीं कितना समझा कितना नहीं, बट इस वीडियो को आपने अगर देखा होगा और इस स्टॉक पे पोजीशन बनाया होगा तो आप एक बेहतरीन कंडीशन पे हैं। मैं आपको लिए चलता हूँ फिर से अपने वीडियो पे और आज फिर से डिस्कशन करूँगा ये स्टॉक कहाँ तक पहुँचा और आगे जाने की कितनी प्रोबेबिलिटी है। तो मैं आपको लिए चलता हूँ अपने बेस्ट वेबसाइट स्क्रीनर डॉट इन पे, जहाँ पे मैं अपनी सारी चीज़ें आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं। जी हाँ, none other than Himadri speciality chemicals limited के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। देखिए स्टॉक आज 59 पे पहुँच चुका है। तो जी हाँ, देखिए यहाँ पे हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल्स का प्राइस देख लीजिए, आज सिक्स फिफ्टी नाइन पे पहुँच चुका है, फोर्टी थ्री पे। जी हाँ, फोर्टी सिक्स पे मैंने आपको अलर्ट किया था, फोर्टी सिक्स पे मैंने इसे अलर्ट किया था और आपने अगर इसे बाइंग किया होगा तो आप कितने प्रॉफिट में पता नहीं, आने वाला और भी कुछ दिनों में और कुछ महीनों में ये स्टॉक आपको और भी तेज़ दिख सकता है। देखिए, मैंने हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल्स के बारे में जब वीडियो कंपोज किया था तो मैंने बताया था कि Himadri chemicals and industry is engaged in the manufacturing of a coal tar. ठीक है, ये कोल तार, कोल तार है क्या? ये इट्स लाइक ए कोल और सी टी पी मतलब कोल तार पिच बनाने में सबसे बेहतरीन कंपनी है ये इंडिया पे। जी हाँ, अगर आपको पूरी डिटेल्स चाहिए इस, इस कंपनी का जो ये करती है, उस वीडियो पे मैंने आपको बेसिकली बहुत डिटेल्स पे बात की है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर जाके देखिए और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो मैं कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक आपको कमेंट सेक्शन पे शेयर कर दूंगा। बट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जो लिंक होगा इस कंपनी के पूरे डिटेल्स की, ज़रूर देखिए, बहुत अच्छा लगेगा, आपका टाइम बिल्कुल भी व्यर्थ नहीं होगा। मैंने आपको उसमें बहुत सारी डिटेल्स दी है, एक ही चीज़ को बार-बार करना अच्छा नहीं लगता। ये तो मेरी रिव्यू थी कि मैं आपको बता रहा हूँ अभी भी स्टॉक सस्ते पे मिल रहा है, शायद ये स्टॉक और भी ऊपर चला जाए, कमाल कर जाए। ये सभी चीज़ें जानने की कोशिश कीजिए। केमिकल सेक्टरी, CHEMICAL SECTOR पे आग लगी हुई है, 92 का इसका हाई है, अभी भी 60 रुपीज़ पे है। मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक हो सकता है अपने 52 वीक हाई के आसपास में जाता दिखे। एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट लेवल पे इन्होंने ब्रेकआउट किया, जो कि लेवल था लगभग पचास और बावन और चौवन रुपये के आसपास में वो लेवल तोड़ा है। इस स्टॉक में इमीडिएटली साठ पैंसठ रुपये का टारगेट आपको देखने को मिलेगा। तो जिन लोगों ने इस पर पोजीशन बनाया है, मेरी रिव्यू की बात थी, मेरी कवरेज थी, इसीलिए मैं आपको फिर से आपको आ, वो सारी चीज़ें बताने के लिए आया हूँ कि जिन लोगों ने इस पे पोजीशन बनाया डेफिनेटली इस स्टॉक पे आपको और भी थोड़ा सा प्रॉफिट होगा अभी शॉर्ट टर्म पे। और लॉन्ग टर्म के लिए एवरग्रीन मुझे ऐसा लगता है CHEMICAL SECTOR में ये स्टॉक भी अच्छा खासा चलना चाहिए। प्रमोटर्स की होल्डिंग 49 पॉइंट 48.90 परसेंट, किसी तरह की कोई गिरवी नहीं है और डेट टू इक्विटी रेशियो एकदम एक्सेप्टेबल है। सेल्स ग्रोथ ठीक ठाक है, डिविडेंड पे करती है, इतनी छोटी कंपनी 2000 करोड़ की और डिविडेंड पे करती है। इनके हाल फिलहाल के रिजल्ट्स की अगर बात की जाए तो देखिए मार्च क्वार्टर्स तक के रिजल्ट हैं और इसमें इन्होंने प्रॉफिट किया, ज़बरदस्त किया। आप देखिए जून क्वार्टर का रिजल्ट आते ही फिर से इस स्टॉक पे बूम बूम हो सकता आपको होता दिखे। तो इस तैंतालीस रुपये के स्टॉक को, छियालीस रुपये के स्टॉक को लंबे समय के लिए, साथ ही शॉर्ट टर्म के लिए, दोनों ही टाइम फ्रेम पे मैंने कहा था फिट बैठता है। और देखिए इस स्टॉक ने आपको लगभग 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 आपको कितना परसेंट का रिटर्न्स दे दिया, थर्टीन रुपीज़ का रिटर्न्स दिया। That means आपको बीस पच्चीस परसेंट का रिटर्न्स एक वीक में दे दिया। सोच के देखिए स्टॉक अभी भी तेज होगा, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन मैं आपसे फिर भी यही कहूँगा कि देखिए स्टॉक मार्केट में स्टॉक तो बहुत है, आप अपने हिसाब से डिसीजन से पैसे लगाइएगा। मेरा काम है रिव्यू करना सभी स्टॉक्स पे। आपको जो भी क्वालिटी का स्टॉक सेक्टर वाइज लगे उसी स्टॉक पे पैसे लगाइएगा। लगाने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार ज़रूर सलाह लीजिएगा, अगर वो कहते हैं तभी स्टॉक पे बनिएगा, इससे ज़्यादा बेटर होगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो ज़रूर देखिए जाके हिमाद्री केमिकल्स स्पेशलिटी केमिकल्स के बारे में बहुत डिटेल्स की वीडियो है। आ, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ वीडियो देखने के बाद आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने जो समय है, आपका जो कीमती समय है वो आपने बर्बाद किया, गारंटी के साथ कहता हूँ। इसके बाद अगर आपको कोई क्वेरीज होंगी तो फिर से आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट सेक्शन पे आपको आंसर दे दूंगा इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए। ठीक है, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल विजिट करने के लिए। Thank you.